Hello students, welcome back to the another video of Bada Basta. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि tgt science कौन से बच्चे भर सकते हैं और tgt biology. वो क्या है कि वैकेंसी जो tgt 2022 का है आ चुका है और बच्चे अभी यही कंफ्यूज है कि tgt science और tgt biology में क्या अंतर होता है और कौन से बच्चे भर सकते हैं। वो क्या है कि बहुत लोग बायोलॉजी वाले जो हैं वो सोच रहे हैं कि हम साइंस भी भर सकते हैं। तो इसी वीडियो को हम लोग एक्सप्लेन करेंगे और एलिजिबिलिटी क्या क्या है दोनों का कंपेयर करके देखेंगे। तो चलिए वो हम लोग देख लेते हैं। और हाँ, इसी तरह के वीडियोस आपको यहाँ पे बनाए जाते हैं, मिलते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ये बहुत ही रिक्वेस्ट है आपसे, ठीक है। तो देखिए, जो भी यहाँ पे साइंस के बच्चे हैं, ठीक है, और बायोलॉजी के, तो यहाँ पे दो तरह की B.Sc होती है। एक तो होता है B.Sc मैथ से और यहाँ पे एक होता है B.Sc biology. देखिए अभी मत जाइएगा क्योंकि पहले देख लीजिए कि आप एलिजिबल है कि नहीं, क्योंकि इसमें भी मैथ वाले में भी कई तरह के सब्जेक्ट होते हैं और साइंस में भी या बायोलॉजी में भी कई तरह के सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है। तो ये मैथ वाले जो होते हैं वो क्या करते हैं, इनके में सब्जेक्ट होता है मैथ, फिजिक्स और एक होता है क्या, केमिस्ट्री, ठीक है। तीन सब्जेक्ट होते हैं। तो फर्स्ट ईयर में तो तीनों सब्जेक्ट होता है, सेकेंड ईयर में भी आपका ये तीनों होता है, मैथ, फिजिक्स और केमिस्ट्री, मगर थर्ड ईयर में आपका एक सब्जेक्ट छोड़ना होता है, ठीक है। थर्ड ईयर में आप एक सब्जेक्ट कोई भी छोड़ सकते हैं, ले सकते हैं, जैसे मैथ फिजिक्स ले लिए, ठीक है, या मैथ केमिस्ट्री ले लिए, या फिजिक्स केमिस्ट्री ले लिए, ठीक। कोई भी आप एक सब्जेक्ट आपको छोड़ना होता है, इन तीनों में से कोई एक सब्जेक्ट आपको छोड़ना होता है। तो जो भी साइंस भरते हैं तो साइंस के लिए eligibility criteria होता है कि B.Sc में आपका फिजिक्स और केमिस्ट्री कम से कम दो साल होना चाहिए, ठीक है। कम से कम क्या होता है आपका दो साल जो है फिजिक्स और केमिस्ट्री होना चाहिए, तभी वो tgt science में भर सकता है। अब B.Sc biology भर सकता है, देखिए बायोलॉजी वाले साइंस में नहीं भर सकते हैं। B.Sc जो वाले जो है बायोलॉजी वाले, ठीक है, वो क्या कर सकते हैं, tgt में भर सकते हैं। और एक चीज़ याद रखिएगा हमेशा, बीएड आपका हो गया होना चाहिए, बीएड जो है आपका कंपलसरी है, पूरा हो जाना चाहिए। इसमें भी tgt देने का देना वही दे सकते हैं जिनका क्या होता है, बीएड हो चुका होता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। तो चलिए देखिए, B.Sc जो बायोलॉजी वाले हैं उनका क्या होना चाहिए, तो उनका फर्स्ट ईयर में होता है क्या होता है, देखिए पहले तो आपका होगा Zoology, Botany और क्या होगा, केमिस्ट्री। ठीक, सेकेंड ईयर में भी सेम, ठीक है, Zoology, Botany और केमिस्ट्री। थर्ड ईयर में एक छोड़ना होता है इनको भी, तो या Zoology Botany ले ले या Botany केमिस्ट्री या Zoology केमिस्ट्री। तो इनका भी यही है कि कम से कम एटलीस्ट दो साल आपका Zoology और Botany होना चाहिए। ये बायोलॉजी में भर सकते हैं, ये साइंस में नहीं भर सकते हैं, ना ही साइंस वाले इसके बायोलॉजी में भर सकते हैं। तो इनका भी कम से कम दो साल Zoology Botany होना चाहिए। तो ये दोनों आपका eligibility criteria हो गया, ठीक है। तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।